Hi everyone, welcome to keeping it delicious kitchen. आज मैं आप लोगों के लिए ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो बच्चे बड़े सभी को काफ़ी पसंद आती है, हेल्दी के साथ साथ बहुत टेस्टी होती है। ऊपर से जितनी क्रिस्पी, अंदर से उतनी ही सॉफ्ट। तो चलिए इसकी रेसिपी देखते हैं। सबसे पहले appe बनाने के लिए हमें चाहिए एक कप चावल, ठीक इस तरह की मीडियम साइज़ वाली चावल। इसे उसना चावल भी कहते हैं। अब इसे एक बड़े से बर्तन में डालेंगे। अब हमें चाहिए आधी कप सफ़ेद urad dal, चावल एक कप तो urad dal आधी कप। अब इस दोनों को हम बड़े से बर्तन में डालेंगे अलग अलग और दोनों में अच्छी तरह से पहले धो लेंगे और तब दोनों में पानी डालकर रात भर इसे भिगोने के लिए रख देंगे। ये सुबह अच्छी तरह से फूल जाएगी। रात भर हमें इसे भिगोना है। करीब 10 घंटे भिगोने के बाद हम इसे पानी से छान लेंगे और इसे जार में डालेंगे और स्मूथ सी पेस्ट रेडी करेंगे। पानी की ज़रूरत हो थोड़ी बहुत पानी डालें और इसकी पेस्ट रेडी करें। ध्यान रहे पेस्ट पतली भी नहीं होनी चाहिए और एकदम मोटी भी नहीं। ठीक idli बनाते हैं ना, वैसी पेस्ट हमें बनानी है मीडियम कंसिस्टेंसी की। अब बैटर में हम इन सब चीज़ों को डालेंगे। यहाँ पर मैंने लिया एक चम्मच खड़ा जीरा, हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा, अदरक घसे हुए, हरी मिर्च छोटे टुकड़ों में कट किए हुए और धनिया पत्ते भी छोटे टुकड़ों में कट किए हुए। अब हम इन सब चीज़ों को इसमें डालेंगे। सबसे पहले बेकिंग सोडा, खाने वाला मीठा सोडा, ऊपर से सारी चीज़ें डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसमें हल्का सा आप स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, ज़्यादा नमक नहीं डालें, उड़द में नमक काफ़ी तेज़ पत्ती चलने लगती है। हल्का सा नमक डालना है। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। यहाँ पर appe pan है जिसे मैंने ऑयल से ग्रीस कर लिया, काफ़ी कम ऑयल लगती है, एक से दो बूंद। अब हम इसमें डालेंगे अपनी बैटर को। लगभग एक चम्मच बैटर एक पैन में डलाती है। ठीक इस तरह से आप डाल लें। हर एक बॉक्स के अंदर एक एक चम्मच, पूरा ऊपर तक नहीं भरे क्योंकि ये फूलती है, इसे जगह चाहिए। इस तरह से आप डाल लें इसमें। अब इसमें बस एक चीज़ का ध्यान रखना है कि मिडिल में जो तीन है बॉक्स, उसकी appe जल्दी लाल होती है क्योंकि वो सीधा फ्लेम के ऊपर पड़ती है, तो हम इसे जल्दी टर्न करेंगे, ठीक है। अब हम इसे गैस पे रखेंगे एकदम लो फ्लेम में और हमें बस 10 मिनट लगती है इसे पकने में। बस बीच वाले को जल्दी टर्न करना है आपको। अब ठीक 10 मिनट बाद आप देखिएगा कि आपकी appe काफ़ी अच्छी तरीके से राइस की है, वो बहुत अच्छे तरीके से फूल गई है। ठीक 10 मिनट के बाद हमें सारी appe को टर्न करना है। आप देख रहे होंगे कि बीच में जो तीन है उसे मैं पहले से ही टर्न कर चुकी हूँ। जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया वो जल्दी लाल हो जाती है, उसे जल्दी टर्न करना है पहले ही। ये सबसे 2-3 मिनट पहले उसे टर्न कर लें। अब स्पून के पिछले हिस्से से आपको इन सभी appe को टर्न कर लेना है। वो काफ़ी इजीली टर्न हो जाती है, आप देख रहे होंगे वीडियो में। हल्का सा टच करते के साथ ये पलट जाती है काफ़ी अच्छे में। अब दूसरे साइड भी हम 7 से 10 मिनट तक पकाएंगे लो फ्लेम में।
बस 10 मिनट बाद appe चटनी के साथ आप अपने Appe को सर्व कीजिए। Appe चटनी की recipe मेरे चैनल पर अपलोडेड है, आप इसे ज़रूर देखें। Recipe कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें।